कॉंग्रिस में मची भगदर की बात कॉंग्रिस की प्रदेश अध्यक्ष भड़क गए हैं वे अपने कुनबे को संभालने के बदले अपना गुस्सा मीडिया पर निकाल रहे हैं पहले हम आपको बिहार कॉंग्रिस की प्रदेश अंत्यक्ष अकलेश सिंग का वह बयान सुनवाती हैं जो की सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वाइरल हो रहा है दरसल मीडिया के साथियों ने अखिलेश सिंग से जब यह पूछा कि कॉंग्रिस के कई विधायक पार्टी छोड़ने की तयारी कर रही हैं इसका जवाब तो आपने सुनही लिया विधायक मुरारी गौतम के पाले बदलने पर उन्होंने कहा कि इधर थे तो मंत्री बने थे उधर जाकर कुछ बने तब तो कुछ होगा देखिए पूरा वीडियो कांग्रेस पार्टी हाज हर जिला ध्यक्ष लोग यहां आए हैं और किसको क्या चाहिए जिला में ट्रांस्पोर्टेशन के लिए लोगों को लाने के लिए हम लोगों से जादा उत्षाहिद जनता है इस बार बिहार में इस रैली में आने के लिए और पहले दस लाख लोगों का तार्गेट रखा गया था हमको अब अंदाजा नहीं है जिस तरह से जिला से रिस्पॉंस है कि कितना लोग उस दिन गांधी मैदान नहीं पूरा पट थोड़ी हो रहा है रैली तो पूरा महागट बंधन का है और जो जना क्रोश है खास करके नितीज जी के पाला बदलने से या मोधी जी के वादा खिलाफी से वो दिख रहा है यह हम धन्यबाद देते हैं तेजस्वी परसाध यादव को कि वो जिला जिला का दोरा करकर सब जी आएंगे बिल्कुल आएंगे राहूल जी के सामने ये रेली तैय हुआ था सर मोधी जी आ रहे हैं सर दो तारी को कहा ये जा रहा है कि गड़बंदन का प्रोग्राम जो है वो फेल हो जाएगा मोधी जी अब हवा हवाई से बात क्यों कर रहे हैं आप देखिए का रहे हैं मुख मंत्री हैं कि अब मुख मंत्री हैं के प्रधान मंत्री हैं आप से बिधायक क्यों मेरा बात करता है आप को बता ही दिया आप कौन है कि आप से विधाय को मेरा बात कर रहा है चलिए